प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम प्लस टू क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number two inverse trigonometric functions की एक्सरसाइज 2.1 के क्वेश्चन नंबर 11 को सोल्व करने जा रहे हैं। बड़ा ही आसान सा है, क्या कहता है, find the values of the following. Value find out करनी है हमें क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13, 14 में। तो पहले हम यहाँ पे 11 की बात कर रहे हैं। तीन वैल्यूज दी हुई हैं, tangent inverse one plus cos inverse minus one by two, sine inverse minus one by two. इनकी हम अलग अलग वैल्यूज निकाल लेते हैं। सॉल्यूशन में देखिए, let y is equal to, मैंने पहले क्या ले लिया, टेंजेंट इनवर्स वन। यहाँ से हमारे पास टेंजेंट y की वैल्यू क्या बन जाएगी, दैट इज वन। और किसके ऊपर होता है one, tangent of pi by four के ऊपर वन होता है। सो, हमारे पास वैल्यू टेंजेंट इनवर्स वन की जो वैल्यू आई वो हमारे पास क्या हो जाएगी, पाई बाई फोर। ये वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली। ऐसे ही हम कोस इनवर्स, लेट एक्स मान लो, यहाँ पे हमने y मान लिया, यहाँ पे x मान लेते हैं। Let x is equal to cos inverse minus one by two, minus one by two. तो यहाँ से कोस एक्स की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास क्या हो जाएगी, minus of one by two. One by two किसके ऊपर होता है, कोस की value minus of cos one by two pi by three पे होता है, ठीक है, सिक्सटी पे। अब यहाँ से वैल्यू जब हम सोल्व करते हैं, माइनस कोस थीटा किसके इक्वल हो जाएगा, cos of pi minus pi by three, that is क्या बन जाएगा, cos of two pi upon three. क्योंकि माइनस अगर हम बात कहें कोस पाई माइनस थीटा की वैल्यू क्या होती है, माइनस ऑफ कोस थीटा, ठीक है। यहाँ से cos two pi by three, so हमारे पास वैल्यू क्या निकल के आई, cos inverse, cos inverse minus one by two की वैल्यू हमारे पास कितना हो गया, टू पाई बाई थ्री, ठीक है। ऐसे ही हम थर्ड पार्ट में करते हैं, इसमें साइन इनवर्स, इसको हम z मान लेते हैं, let z is equal to sine inverse minus one by two. Sine inverse sine z की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, minus one by two. One by two किसके ऊपर होता है, minus of sine one by two किसके ऊपर होगी, पाई बाई सिक्स के ऊपर।
पाई बाई सिक्स, ठीक है, थर्टी के ऊपर। यहाँ से वैल्यू क्या बन जाएगी, साइन ऑफ माइनस का पाई बाई सिक्स। क्यों? क्योंकि हमारे पास साइन माइनस थीटा की वैल्यू क्या होती है, माइनस साइन थीटा। सो यहाँ से हमें आ, किसकी वैल्यू मिल गई, sine inverse, sine inverse minus one by two की जो वैल्यू आ गई हमारे पास क्या होगी, माइनस का पाई बाई सिक्स। ठीक है, अब इन वैल्यूज़ को हमने पुट करना है। सो क्या बन जाएगा, tangent inverse one plus cos inverse minus one by two plus sine inverse minus one by two की वैल्यू। यहाँ पे वैल्यू कितनी थी, pi by four plus two pi by three and minus का पाई बाई सिक्स हो गया। अब इनका क्या ले लेंगे हम, एलसीएम। एलसीएम कितना हो गया, ट्वेल्व, फोर थ्री जा थ्री पाई, थ्री फोर जा eight pi, minus six to जा two pi, three and eight eleven, eleven minus two that is nine pi upon twelve, cancel करेंगे three four, so three pi by four is our answer. इसको सॉल्यूशन करने के बाद हमारे पास वैल्यू कितनी आ गई, थ्री पाई बाई फोर। आसान सा था, सबकी वैल्यू अलग-अलग फाइंड आउट कर लीजिए, उनको ऐड कर देते हैं। ठीक है, चलिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।